हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम लोग B A, B S C, B com semester 2 वालों के लिए 500 जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं और प्राथमिक चिकित्सा और स्वास्थ्य से जुड़े हुए, First Aid And Health से जुड़े हुए, उनकी हम लोग सीरीज़ को कंप्लीट कर रहे थे। ठीक है, ये 500 क्वेश्चंस की सीरीज है जिसमें हमने जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, जो बहुत ही संभावित प्रश्न है आपकी परीक्षा में आने के लिए, और जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है, उन सभी क्वेश्चंस को हम लोग इस सीरीज में सॉल्व कर रहे थे। ठीक है, अभी तक हमने आपको क्लास तीन क्लासेस आपको हमने दे दिया है। ठीक है, तीन क्लास हमने आपको दे दिया है। आज हम चौथी क्लास लेकर आपके सम्मुख उपस्थित हुए हैं। ठीक है, ये हमारी चौथी क्लास है। तो चाहे आप, आपको पता होगा कि हम इस सीरीज़ को हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में कंप्लीट कर रहे हैं, क्योंकि हमने क्वेश्चंस जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइप किया हुआ है। तो आपका मीडियम चाहे जो हो, कोई समस्या आपको नहीं होगी। ठीक है, और मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ, यदि 500 क्वेश्चंस की सीरीज़ को आप कंप्लीट कर लेते हैं तो बहुत अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे First Aid And Health के क्वेश्चन पेपर में, एग्जामिनेशन में। ठीक है, और यह अनिवार्य प्रश्न पत्र है, इसलिए और ज़्यादा ये चीज़ें महत्वपूर्ण हो जाती है। क्योंकि ये आपके डेली लाइफ से भी जुड़ा हुआ है, तो ये 500 क्वेश्चंस की सीरीज़ आप ज़रूर कंप्लीट करें। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलिए हम अपनी चौथी क्लास को प्रारंभ करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हम प्रत्येक क्लास में 50 क्वेश्चंस आपको कवर कराते हैं और अभी तक हमने तीन क्लासेस कंप्लीट कर दी है। इसका मतलब कि हमने 150 क्वेश्चंस को कवर कर लिया है। इसमें हम 151 नंबर क्वेश्चन से चलने वाले हैं। ठीक है, तो सभी लोग रेडी हो जाइए फटाफट से सारी चीज़ों को समझने के लिए। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगेगा और सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आएगी। यदि आपके मन में कोई डाउट या फिर कोई कन्फ्यूजन रहता है तो बेशक आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और वीडियो को लास्ट में ज़रूर बताएं कि कैसी लगी ये क्लास। ठीक है, पहला हमारा क्वेश्चन है, भय का विकार एक प्रकार है। भय का जो विकार है ये एक प्रकार है अवसादग्रस्तता का, चिंता का, मनोदशा का या फिर काल्पनिक। The panic disorder is a type of depressive anxiety mode या फिर इमेजिनरी। तो इसका सही जवाब होगा एंजाइटी का। जो फियर है, पैनिक डिसऑर्डर है, ठीक है, जो भय का विकार है, ये एक प्रकार चिंता का विकार है। ठीक है, किसका प्रकार है ये? चिंता का एक प्रकार है। सही जवाब हो जाएगा हमारा option number B, anxiety. Next question देखो, शुक्रजनक नलिकाएं निम्नलिखित के बाद केंद्रीय लूमेन में विकसित होती हैं। शुक्रजनक जो नलिकाएं होती हैं, बेसिकली आपको बताना है कि वे कब विकसित होती हैं, वृद्धावस्था में, जन्म में, यौवन में, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो ये होती हैं पबर्टी एज में, जब आप युवा अवस्था में होते हैं तब शुक्रजनक नलिकाएं जो है वो विकसित होती हैं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 153, निषेचन के कितने दिनों बाद प्रत्यारोपण होता है? निषेचन के कितने दिनों बाद प्रत्यारोपण होता है? After how many days of fertilization does implantation occur? 8 days, 7 days, 6 या फिर 5 डेज। तो निषेचन के लगभग 8 से 9 दिन के बाद प्रत्यारोपण होता है। 8 से 9 दिन के बाद प्रत्यारोपण होता है, इम्प्लांटेशन होता है। अब ये क्या चीज़ें हैं थोड़ा सा समझ लेते हैं दोस्तों। बेसिकली निषेचन वह प्रक्रिया होती है जब मादा के अंडाणु और जो नर के शुक्राणु है वो आपस में जो उनके मिलने की क्रिया है वही क्या कहलाती है, निषेचन कहलाती है। तो जब जो फीमेल्स के इक्स होते हैं और जो मेल्स के स्पर्म होते हैं वो जब आपस में मिल जाते हैं तो उसको हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। और फर्टिलाइजेशन के लगभग 8 से 9 दिन के बाद प्रत्यारोपण होता है, इम्प्लांटेशन होता है। बेसिकली इम्प्लांटेशन प्रेगनेंसी की फर्स्ट स्टेज होती है। आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि प्रेगनेंसी की फर्स्ट स्टेज क्या होती है, तो इम्प्लांटेशन होती है। ठीक है, प्रत्यारोपण। ठीक है, प्रत्यारोपण बेसिकली क्या है कि जब फीमेल्स के एग्स एंड मेल्स के स्पर्म्स मिल जाते हैं तो उसके 8 से 9 दिन के बाद जो वुमेन होती है, जो मतलब फीमेल्स होती है, वो प्रेग्नेंट हो जाते हैं, जो मादा होती हैं वो प्रेग्नेंट हो जाती है। तो वही चीज़ क्या कहलाती है, इम्प्लांटेशन। ठीक है, आप समझ गए होंगे। चलिए, और ये प्रक्रिया होती कब है, तो निषेचन के 8 से 9 दिन के बाद होती है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 154। दोस्तों यदि आपको कोई भी चीज़ समझ में ना आए तो आप बेशक कमेंट में, कमेंट बॉक्स आप ही के लिए बना हुआ है, आप कमेंट करिए, हम आपके डाउट का सलूशन ज़रूर देंगे। ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है कि नवजात शिशु की हड्डियों की संख्या होती है, नवजात जो शिशु होता है उसमें हड्डियों की संख्या कितनी होती है? Number of bones a newborn child, 270, 300, 200 या फिर 206। तो जो न्यू बॉर्न बेबी होता है उसमें 300 से 305 के बीच में बोन्स पाए जाते हैं। ठीक है, लेकिन जब वो बेबी एडल्ट हो जाता है, जब वो बेबी एडल्ट हो जाता है मतलब कि और नौजवान हो जाता है, युवा हो जाता है एक तरीके से, तो उसमें 206 हड्डियाँ पाई जाती हैं। ठीक है, तो यदि आपसे पूछे कि वयस्क मनुष्य में, वयस्क मनुष्य में कितनी हड्डियाँ पाई जाती हैं, दोस्तों आपको बताना है 206। और न्यू बॉर्न बेबीज में या फिर न्यू बॉर्न चाइल्ड में आपसे पूछा जाए तो 300 से 305 हड्डियाँ देखने को हमको मिलती हैं। ठीक है, तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। 155 नंबर क्वेश्चन है, संवेदी अंग है।
सेंसरी ऑर्गन्स आपको बताने हैं। तो बेसिकली सेंसरी ऑर्गन आप सभी ने बचपन से ही पढ़ा होगा कि जो पांच हमारी ज्ञानेंद्रियां हैं, ज्ञानेंद्रियां हैं वो कितनी हैं, तो वो नंबर में पांच हैं। कौन कौन सी हैं? आँख है, जीभ है, त्वचा है, नाक है और कान है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। यहाँ भी नाक दिया हुआ है तो सही जवाब क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। अतः बी ऑप्शन हमारा सही जवाब हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 156। 156 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा एक पुरुष द्वारा उपयोग किया जाने वाला जन्म नियंत्रण उपकरण है। आपको बताना कि which of the following is a birth control device, birth control device used by male. आपको बताना है कि कौन सी वो बर्थ कंट्रोल डिवाइस है जो मेल के द्वारा यूज की जाती है। कॉपर टी, खाने की गोली, निरोध या फिर diaphragm. Copper T, oral pills या फिर कंडोम या फिर डायाफ्राम। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निरोध। ये मेल्स के द्वारा जन्म नियंत्रण को रोकने की एक डिवाइस है। ये इसका इस्तेमाल कौन करते हैं? मेल्स करते हैं। और जो ये जो कॉपर टी है और ये जो डायाफ्राम है, कॉपर टी और डायाफ्राम का इस्तेमाल फीमेल्स के द्वारा होती है, फीमेल्स के द्वारा किया जाता है जो बर्थ कंट्रोल है, बर्थ कंट्रोल करने के लिए कॉपर टी और डायाफ्राम का, और मेल्स के द्वारा निरोध का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 157। जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार होता है। The weight of the the weight of the baby's baby's brain at the time of birth is 350 grams, 450 grams, 300 gram या फिर डी ऑप्शन आपके पास है 200 ग्राम। तो जब बेबी का बर्थ होता है तो उसके जो माइंड का जो ब्रेन हो, मतलब जो ब्रेन का वेट होता है, उसके माइंड का जो वेट होता है वो होता है 350 ग्राम, ठीक है। और जब पुरुष एडल्ट हो जाता है, मतलब कि वयस्क हो जाता है, तो उसके ब्रेन का वेट कितना हो जाता है? मतलब कि जब आपसे पूछा जाए कि वयस्क मनुष्य के ब्रेन मस्तिष्क का वेट कितना होता है, तो आपको बताना है कि 1400 ग्राम होता है। कितना होता है दोस्तों? 1400 ग्राम होता है। कई बार आपसे ये क्वेश्चन पूछ देता है कि वयस्क मनुष्य के जो ब्रेन का वेट है, ब्रेन का वेट पाउंड में बताओ, पाउंड में बताओ, तो लगभग थ्री पाउंड होता है। कितना होता है? जब आपसे पाउंड में पूछेगा तो थ्री पाउंड आपको बताना है। बेसिकली दोस्तों इसको आप चेंज कर सकते हैं। जो वयस्क मनुष्य के ब्रेन का वेट होता है वो 1400 ग्राम लगभग के आसपास होता है, ठीक है, लगभग होता है। इसको पाउंड में चेंज करने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि एक पाउंड बराबर एक पाउंड बराबर दोस्तों होता है चार सौ तिरपन ग्राम, लगभग चार सौ तिरपन ग्राम होता है और पॉइंट में भी थोड़ा सा कुछ होता है। तो बेसिकली आप यह मान के चलिए कि चार सौ तिरपन ग्राम होता है एक पाउंड बराबर। तो चौदह सौ को जब हम पाउंड में बदलेंगे तो लगभग तीन पाउंड के आसपास आएगा। ठीक है, तो जब पाउंड में पूछे तो आपको तीन बताना है। इस क्वेश्चन के हिसाब से सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए साढ़े तीन सौ ग्राम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 158, अवसाद के लिए प्राथमिक उपचार है। अवसाद के लिए प्राथमिक उपचार है the first treatment for depression, anti anxiety, anti manic, anti depressant या फिर एंटी विक्षिप्त रोधी या फिर साइकोटिक। ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा एंटी एंजाइटी। आप मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपको डिप्रेशन है तो उसके प्राथमिक उपचार के लिए आप एंटी एंजाइटी टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन यदि आपको अपने डिप्रेशन का, अपने जो आपको टेंशन है, जो डिप्रेशन है आपको, उसका परमानेंट इलाज चाहिए तो आप डिप्रेशन के रीजन्स का पता करिए, किस रीजन्स की वजह से आपको डिप्रेशन हो रहा है। जब तक आप उन रीजन्स को नहीं हटाएंगे तब तक आपको डिप्रेशन ठीक नहीं होगा। और प्राथमिक उपचार के लिए और मतलब कि तुरंत इसका सलूशन पाने के लिए आप एंटी एंजाइटी टैबलेट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए सही जवाब क्या हो जाएगा, option number A. Next question हमारा है 159, किस पट्टी को सुरक्षित रखने के लिए सुरक्षा पिन प्रदान की जाती है? आपको बताना है कि ऐसी कौन सी बैंडेज है, in which bandage is a security pin provided to secure it. इसको सिक्योर करने के लिए सिक्योरिटी पिन प्रोवाइड करी जाती हैं। ठीक है, त्रिकोणी पट्टी में, किरिगामी पट्टी में, इलास्टिक पट्टी में या फिर तरल पट्टी में। तो लिक्विड, अभी देखो लिक्विड पट्टी के ऊपर भी एक क्वेश्चन है, उसको भी अभी हमको बताएंगे आपको। ठीक है, बेसिकली इसका सही जवाब क्या होगा, ट्रायंगुलर बैंडेज। यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं, ये है ट्रायंगुलर बैंडेज। यहाँ पर आप, हमने बहुत अच्छे से आपके लिए इमेज लगाया है, यहाँ से आप देख के समझ जाइए। ये है दोस्तों ट्रायंगुलर बैंडेज। इसको जब हम ऊपर फोल्ड करते हैं, इसमें मिलाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर सेफ्टी पिन लगाई जाती है। और ये ट्रायंगुलर बैंडेज का एक पूरा पैकेट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 40 इंटू फोर्टी इंटू फिफ्टी सिक्स की ये बैंडेज है। और यहाँ पर देखिए टू सेफ्टी पिन्स, यहाँ पर टू सेफ्टी पिन्स ये दिखाई भी आपको दे रही होंगी और यहाँ पर लिखा भी हुआ है। तो ट्रायंगुलर बैंडेज में हमें सेफ्टी पिन प्रोवाइड की जाती है, सेफ्टी पिन दी जाती है। ठीक है, बेसिकली यही क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा था, तो आपको हमेशा याद रहेगा ट्रायंगुलर बैंडेज। ठीक है, चलिए मुझे उम्मीद है कि आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। 160 नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सी नर स्तनधारियों में एक सहायक जनन ग्रंथि है।
तो आपको बताना है कि which of these in accessory reproductive gland in male mammals mammals ठीक है, वक्षण ग्रंथि, प्रोटेस्ट, प्रोस्टेट ग्रंथि, जठर ग्रंथि या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो 160 का सही जवाब हो जाएगा प्रोस्टेट ग्रंथि। ठीक है, प्रोस्टेट ग्लैंड जो है यह एक स्तनधारियों में एक सहायक जनन ग्रंथि होती है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 161, सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है? तो आप लोगों ने बचपन से बहुत पढ़ा होगा, सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है सभी को पता होगा। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ओ दोस्तों जो होता है ये सर्वदाता होता है। यदि आपसे ये पूछता है कि सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है तो आपको बताना है कि ए बी। हालांकि इसमें और बहुत सारे फैक्टर होते हैं और ए बी जो है ये सर्वग्राही होता है और बहुत सारे फैक्टर होते हैं जिनको चेक करने के बाद ही जो ब्लड अपना है वो डोनेट किया जाता है बेसिकली। लेकिन क्वेश्चन आपसे सिर्फ यही पूछा जाता है कि सर्वदाता कौन है और सर्वग्राही कौन है। ठीक है, सर्वदाता का मतलब बेसिकली दोस्तों ये है कि जो भी व्यक्ति ओ ब्लड ग्रुप वाला होगा वो अपना ब्लड किसी भी ब्लड ग्रुप को दे सकता है, चाहे उसका ब्लड ग्रुप ए बी हो, बी हो, ओ हो या फिर ए हो। ठीक है, और जो सर्वग्राही है ये किसी भी ब्लड ग्रुप से, चाहे ए बी वाला हो, बी ग्रुप वाला हो, ओ हो या फिर ए ग्रुप ब्लड वाला ग्रुप हो, वो ले सकता है सभी से। ठीक है, शॉर्ट में ओ सभी को अपना ब्लड डोनेट कर सकता है, ए बी सभी से ब्लड ले सकता है। ठीक है, समझ गए इतनी बात। तो यूनिवर्सल ब्लड डोनर कौन है? ओ है। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी रहेगा। 162 नंबर क्वेश्चन है, डैश झूठी मान्यताएं हैं जो भ्रामक दिखाए जाने के बाद भी दूर होती हैं, दूर नहीं होती हैं, आपको ये बताना है। ठीक है, डैश झूठी मान्यताएं हैं जो भ्रामक दिखाए जाने के बाद भी दूर नहीं होती हैं, भ्रम, साइजोफ्रेनिया, पैराफ्रेनिया या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो 162 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा भ्रम, डिल्यूजन्स। तो ए हमारा हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 163, डबल एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं, double X chromosomes in found in, कहाँ फाउंड होते हैं? पिता में होते हैं, माता में होते हैं, दोनों में होते हैं या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार ये पूछा गया है। तो डबल एक्स गुणसूत्र जो हैं ये पिता में पाए, सॉरी माता में पाए जाते हैं। इसमें पाए जाते हैं, ये माता में पाए जाते हैं, पिता में एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं। ठीक है, पिता में एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं।
कई बार आपसे पूछा जाता है कि एक्स वाई गुणसूत्र किस में पाए जाते हैं, कई बार आपसे पूछता है कि डबल एक्स गुणसूत्र किस में पाए जाते हैं। तो ये क्लियर कट बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है कि डबल एक्स माता में पाए जाते हैं और एक्स वाई गुणसूत्र पिता में पाए जाते हैं। चलिए 164 नंबर क्वेश्चन है। 164 नंबर में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? नहीं वर्ड पे आपको जरूर ध्यान देना है। Which one of the following is not a, a endocrine gland? ठीक है, thyroid gland, adrenal gland, pituitary gland या फिर स्लेवरी ग्लैंड। तो सही जवाब हो जाएगा स्लेवरी ग्लैंड। ये जो लार ग्रंथि है ये एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है। ठीक है, डी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गुणसूत्रों की संख्या होती है, the number of chromosomes are, तो 23 पेयर होते हैं। गुणसूत्र के कितने पेयर्स होते हैं? 23। जब आपसे पेयर पूछेंगे तो आपको 23 बताना है, और जब आपसे नंबर टोटल पूछे और तो बताना आपको 46। बेसिकली इसको 2 से मल्टीप्लाई कर लेना है। ठीक है, चलिए सही जवाब क्या हो जाएगा? 23 पेयर्स। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक गंभीर मानसिक स्थिति है जो वास्तविकता के संपर्क के नुकसान से सांकेतिक होती है, उसे कहा जाता है पैराफ्रेनिया, गतिभ्रम, साइजोफ्रेनिया या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसको कहा जाता है साइजोफ्रेनिया। ठीक है, साइजोफ्रेनिया एक गंभीर मान, मानसिक स्थिति है, एक गंभीर जो साइकोटिक कंडीशन है, ये वास्तविकता से संपर्क के नुकसान को संकेतित करती है, तो इसको क्या कहते हैं? साइजोफ्रेनिया कहते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 167, अनुवांशिकता का गुण है। हेरिडिटी मॉलिक्यूल्स इज, डीएनए है, आरएनए है, क्रोमोसोम्स है। तो हेरिडिटी का जो मॉलिक्यूल है दोस्तों वो है डीएनए। अनुवांशिकता को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन, मतलब कि जो, अ, अ, जो मतलब ये ह्यूमन की जो प्रॉपर्टीज हैं उनमें जो कुछ क्वालिटीज हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, जीवन से जीवन टू में, जी टू में ट्रांसफ़र करने के लिए जो उत्तरदायी होता है वो होता है डीएनए। इसका फुल फॉर्म कई बार आपसे पूछता है तो डी ऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल होता है, या फिर अम्ल को इंग्लिश में बोल सकते हो एसिड, और आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के हिसाब से सही जवाब क्या हो जाएगा? डीएनए। अनुवांशिकता को का जो अणु है वो है डीएनए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 168, माता का प्रथम दूध कहलाता है। Mother's first milk is called white milk, yellow milk या फिर कोलोस्ट्रम कहलाता है, या फिर नन ऑफ the above. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कोलोस्ट्रम। जो मदर्स का फर्स्ट मिल्क होता है, माता का प्रथम दूध होता है, वो कोलोस्ट्रम कहलाता है। C is the right answer.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, एक्स वाई गुणसूत्र पाया जाता है। तो अभी हमने आपको बताया कि एक्स वाई गुणसूत्र जो पाया जाता है वो पिता में पाया जाता है, माता में डबल एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं। ठीक है, तो 169 का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पिता। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 170, कौन सा जहर व्यापक रूप से अवशोषित होता है? कार्बनिक रसायन वाले, अकार्बनिक रसायन वाले, क्षारीय या फिर अम्लीय। तो जो ऑर्गेनिक केमिकल सब्सटेंस होते हैं ये लार्ज स्केल में ऑब्जर्व्ड होते हैं, ठीक है, मतलब कि व्यापक रूप से अवशोषित होते हैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 171 नंबर क्वेश्चन है, हर वर्ष दुनिया भर में कितनी महिलाओं की मृत्यु प्रसव या गर्भावस्था की जटिलताओं के कारण हो जाती है? How many women die due to delivery और प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशन। डिलीवरी और प्रेगनेंसी की कॉम्प्लिकेशन से वर्ल्ड में एवरी ईयर कितने वोमेन की मतलब मृत्यु हो जाती है, डाई हो जाती है? आपको ये बताना, 4 लाख, 3, 6 या फिर 5 लैक्स। तो उसका सही जवाब है दोस्तों, देखो बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, बहुत सारी संस्थाएँ हैं जो अलग-अलग आंकड़े बताती हैं, लेकिन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार लगभग, लगभग में आपको हम बता रहे हैं ये आंकड़ा घटता बढ़ता रहता है, तो लगभग 3 लाख के आसपास जो महिलाएँ हैं वो डिलीवरी और प्रेगनेंसी की कॉम्प्लिकेशन मतलब जटिलताओं के कारण इनकी डेथ हो जाती है। तो ये आई होप आप समझ गए होंगे ये क्वेश्चन। ठीक है, सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जानवरों के 172 नंबर है, जानवरों के काटने के, काटने से कौन से लक्षण दिखते हैं? जानवरों के काटने से कौन से लक्षण दिखाई देते हैं? सिर दर्द एवं बुखार, हेडेक एंड फीवर, मुंह से झाग निकलना, फोमिंग एंड एट माउथ, जी मसलाना या उल्टी होना, वोमिटिंग या फिर ऑल ऑफ the above. ठीक है, उपर्युक्त सभी। सही जवाब इसका हो जाएगा डी ऑप्शन, उपर्युक्त सभी। देखो जब कोई जानवर काट लेता है तो ये सारे के सारे लक्षण हमको दिखाई देते हैं, सिर दर्द होना, बुखार आना, मुंह से झाग निकलना, जी मचलाना, उल्टी होना, ये सारे के सारे जो सिम्टम्स हैं वो दिखाई देते हैं जब कोई जानवर काट लेता है तो। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 173 नंबर, निम्न में से कौन सी प्रसव पूर्व, प्रसव पूर्व प्रथा स्वस्थ गर्भावस्था में योगदान कर सकती है? आपको बताना which of the following prenatal practices can contribute a healthy pregnancy. Healthy pregnancy के लिए कौन सी प्रैक्टिसेस हेल्पफुल हो सकती हैं?
ठीक है, आपको ये बताना है। ऑप्शन नंबर ए है पोषण या फिर न्यूट्रिशन, ऑप्शन नंबर बी है दैनिक विटामिन व फोलिक एसिड, डेली विटामिन या फोलिक एसिड, ऑप्शन सी है एक्सरसाइजेज या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका सही जवाब दोस्तों हो जाएगा option number D, all of the above. देखो प्रेगनेंसी के पूर्व जो माँ है, जो माता है, यदि वो अच्छा पोषण ले रही हैं और दैनिक जीवन की जो विटामिन की आवश्यकता है उसको पूरा कर रही हैं, ठीक है, फोलिक एसिड और व्यायाम कर रही हैं लगातार, तो वो गर्भावस्था, एक स्वस्थ गर्भावस्था में योगदान कर सकता है, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 174, बिच्छू दंश के बाद कौन-कौन से लक्षण दिखते हैं? जब बिच्छू दंश का मतलब जब बिच्छू हमें काट लेता है तो कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं? त्वचा के रंग में परिवर्तन, दृष्टि समस्याएं या फिर दोनों या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। What are the symptoms after scorpion bites? Change in skin colour, vision problems, both A and B दोनों या फिर नन ऑफ दी एबाउ। तो सही जवाब हो जाएगा option number C, both A और ए एंड बी दोनों। ठीक है, त्वचा के रंग में परिवर्तन भी हमें दिखाई देता है और हमें थोड़ा सा धुंधलापन दिखाई देने लगता है, दृष्टि समस्याएं होने लगती है। ठीक है, जैसे आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है, ऐसा महसूस होता है जब कोई बिच्छू काट लेता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 175, जिह्वा का मुख्य कार्य क्या होता है? The chief function of tongue. Tongue का जो मेन फंक्शन है वो आपको बताना है। गंध की पहचान करना, क्या जीभ गंध की पहचान करता है? तो ये तो गलत है। स्वाद की अनुभूति करना, सही जवाब क्या हो जाएगा? टू फील टेस्ट, टेस्ट को फील करना ही क्या होता है? टंग का मेन फंक्शन होता है, जीभ का मेन कार्य होता है। बाह्य वातावरण से सुरक्षा करना नहीं, ये भी नहीं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 176, प्राथमिक सहायता के एबीसी नियम में बी का तात्पर्य क्या है? प्राथमिक सहायता के एबीसी नियम में बी का तात्पर्य क्या है? देखो पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं, सांस लेना, वायु, बैकअप, ब्रीथिंग, एयरवे, बैकअप या फिर नाना ऑफ दी एबाउ प्रयुक्त में से कोई नहीं। तो एबीसी जो एक ये नियम है, ठीक है, फर्स्ट एड में, प्राथमिक चिकित्सा में एक रूल है एबीसी। इस रूल का फुल फॉर्म क्या है? ए बी, ए का जो फुल मतलब फुल फॉर्म है वो है एयरवे। क्या है? ये लिखा हुआ है एयरवे। बी का जो फुल फॉर्म है, मतलब बी का जो मतलब है वो है ब्रीथिंग। क्या है दोस्तों? ब्रीथिंग है। और सी का जो मतलब है यहाँ पर सर्कुलेशन। क्या है? सर्कुलेशन।
अर्थात इसको हिंदी में बोले तो परिसंचरण, परिसंचरण। अब आप खुद ही देख लीजिए, आपसे पूछा जा रहा था कि एबीसी नियम में बी का क्या तात्पर्य है, तो बी का तात्पर्य क्या है? ब्रीथिंग। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, सांस लेना। ठीक है, ए हो जाएगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 177 है, फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? फर्स्ट एड शब्द का जो प्रयोग है वो सर्वप्रथम किसने किया था? यहाँ पर कुछ इंस्टीट्यूशंस के नाम दिए गए हैं, सेंट जॉन एम्बुलेंस एसोसिएशन, विश्व मेडिकल एसोसिएशन, रेड क्रॉस या फिर विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ। तो who first introduced the word first aid, ये किया था भैया रेड क्रॉस ने किया था। ठीक है, रेड क्रॉस हो जाएगा हमारा सही जवाब हो जाएगा रेड क्रॉस। अगर आपसे ये पूछता कि रेड क्रॉस शब्द का किस, सॉरी फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया, ठीक है, यदि आपसे वैज्ञानिक का नाम पूछता दोस्तों तब आप बताते ये हैं फ्रेडरिक, इनका आपको नाम याद रखना है भाई, फ्रेडरिक इस मार्च, इस मार्च, फ्रेडरिक एस्मार्च ने 1870 में सबसे पहले फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग किया था। किसका प्रयोग किया था? फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग किया था। तो एक बार आपको रिवीजन करा देते हैं। यदि आपसे इंस्टीट्यूशंस के बारे में पूछे कि कौन से इंस्टीट्यूशंस ने सबसे पहले फर्स्ट एड का इस्तेमाल किया था तो आपको रेड क्रॉस बताना है। यदि वैज्ञानिक पूछे तो फ्रेडरिक एस्मार्च बताना है, 1870 में इन्होंने किया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सीपीआर में शामिल है, सीपीआर इन्वॉल्व्स, तो बचाओ सांस, बचाओ सांस और पेट में जोर। बेसिकली आपके सीपीआर के फंक्शन से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है ये। सीपीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? कार्डियो पल्मोनरी रिससिएशन। क्या होता है दोस्तों? कार्डियो पल्मोनरी रिससिएशन होता है इसका फुल फॉर्म। कई बार आपसे पूछ लेता है तो इसको भी याद आपको रखना है। सीपीआर में शामिल है बचाओ सांस और पेट में जोर, सीने में संकुचन और बचाओ सांस, उदर थ्रस्ट और फिंगर स्वीप, छाती संपीड़न और पेट में जोर। तो 178 का जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। इसको यदि ध्यान से समझेंगे तो सीपीआर में क्या होता है? सीने में संकुचन और बचाओ सांस, चेस्ट को कंप्रेस किया जाता है और रेस्क्यू ब्रीथ उसको दी जाती है, है ना। यहाँ पर देखिए पेट में जोर दिया जाता है, पेट में सीपीआर में पेट में जोर नहीं दिया जाता, उस पर चेस्ट पर प्रेशर डाला जाता है, ठीक है, चेस्ट पर प्रेशर डाला जाता है, ना कि स्टोमक पर, ठीक है, पेट पर जोर नहीं दिया जाता। ये बात आपको ध्यान में रखनी। सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 179, विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस किस माह में मनाया जाता है? विश्व प्राथमिक जो चिकित्सा दिवस है वो किस माह में मनाया जाता है? जुलाई में, अगस्त में, सितंबर में या फिर अक्टूबर में? तो यह जो है प्रतिवर्ष सितंबर माह में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष सितंबर माह के दूसरे सैटरडे को मनाया जाता है। ठीक है, सेकेंड सैटरडे को मनाया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा सही जवाब। चलिए 180 नंबर क्वेश्चन है, किसी रोगी, यहाँ पर हाँ, किसी रोगी की स्थिति की जांच करते समय सबसे पहले क्या करना चाहिए? किसी रोगी की स्थिति की जांच करते समय सबसे पहले क्या करना चाहिए? बाहरी चोटों के लिए जांच करें, पीड़ित से बात करें और उसके कंधे को हिलाएं, सांस लेने के लिए जांच करें, उपर्युक्त सभी। तो जब किसी रोगी की स्थिति की जांच करते समय सबसे पहले क्या करना चाहिए? उसकी बाहरी चोटों के लिए जांच करें, कहीं उसको चोट तो नहीं लगी। फिर उसकी पीड़ित, पीड़ित से बात करें कि आपको क्या परेशानी है। ठीक है, आपको क्या परेशानी है, आप अपने परेशानी बताइए और उसके कंधे को थोड़ा सा हिलाएं। ऑप्शन नंबर सी, आप उसके सांस की भी जांच कर सकते हैं कि वो सांस लेने में सक्षम है या नहीं, वो सांस ले पा रहा है या फिर नहीं ले पा रहा है। अर्थात इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ द अबव, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 181 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा दिल का दौरा पड़ने का सबसे आम लक्षण है? जब दिल का दौरा पड़ता है तो सबसे आम लक्षण क्या है जो हमें सबसे पहले दिखाई देता है? सबसे पहले हमें क्या दिखाई देता है? चेस्ट में पेन, सीने में दर्द हमें महसूस होता है जब दिल का दौरा पड़ता है, तो इसलिए सी ऑप्शन हमारा हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 182 नंबर, इंसुलिन इंजेक्ट किया जाता है। इंसुलिन इंजेक्ट किया जाता है तो ये किया जाता है सबक्यूटेनियस में। कहाँ पर दोस्तों? सबक्यूटेनियस में, यहाँ पर। ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा सी, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 183 नंबर है, फर्स्ट डिग्री बर्न के क्या लक्षण हैं? फर्स्ट डिग्री बर्न के क्या लक्षण हैं? What are the symptoms of first degree burn? मामूली सूजन, त्वचा पर लाली, या फिर दोनों, या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों। फर्स्ट डिग्री बर्न के जो लक्षण हैं, मामूली सूजन इसमें हो जाता है और त्वचा पर लाल चकत्ते पड़ जाते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 184 नंबर क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? W H O world health organisation का जो लोकेशन है वो कहाँ पर है आपको बताना है। जिनेवा में है, लंदन में, न्यूयॉर्क में, दिल्ली में। तो दोस्तों ये है जिनेवा, ये जिनेवा है स्विट्जरलैंड के स्विट्जरलैंड के जिनेवा में स्थित है डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बीसीजी का टीका क्यों लगाया जाता है? हैजा रोग से बचने के लिए, टीबी से, चेचक से या फिर टिटनेस से बचने के लिए। Why is the BCG vaccine given? तो बीसीजी की जो वैक्सीन दी जाती है वो टीबी से बचने के लिए, इसको तपेदिक भी बोलते हैं। ठीक है, तपेदिक से बचने के लिए दी जाती है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 186, निम्न में से कौन सा मानसिक रोग है? निम्न में से कौन सा मानसिक रोग है? अल्जाइमर है, डिमेंशिया है या फिर दोनों? तो ये जो दोनों रोग हैं ये दोनों के दोनों मानसिक रोग हैं। ठीक है, मेंटल इलनेस है। सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number C. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 187 नंबर, वयस्क मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती है? तो अभी हमने आपको बताया था 206 हड्डियां पाई जाती हैं और एक न्यू बॉर्न बेबी में लगभग 300 से 305 या 6 हड्डियां पाई जाती हैं। ठीक है, 300 से 305 या 6 हड्डियां पाई जाती हैं एक न्यू बॉर्न बेबी में, और जो वयस्क मनुष्य होता है उसमें 206 हड्डियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 188 नंबर, रक्त को छानकर शुद्ध करने वाला मानव अंग कौन सा है? तो आप सभी को पता होगा कि जो हमारी किडनी होती है, जो हमारी किडनी होती है वो क्या करती है? वो रक्त को फिल्टर करने का कार्य करती है। वो रक्त को क्या करती है? फिल्टर करने का कार्य होती है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। यदि आपसे पूछे कि शरीर का सबसे बड़ा दूसरा अंग पूछे, सबसे बड़ा दूसरा अंग या फिर सबसे बड़ा आंतरिक अंग, सबसे बड़ा आंतरिक अंग पूछे आपसे, ठीक है, तो सही जवाब आप क्या बताएंगे? लीवर। हमने प-, क्लास नंबर 3 में आपको ये बताई थी ये बात, आप क्लास नंबर 3 को ज़रूर देखिएगा। ठीक है, फिलहाल इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? किडनी रक्त को छानकर शुद्ध करती है। 189 नंबर क्वेश्चन है, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? जुवेनाइल जस्टिस एक्ट बेसिकली आपको बताना है कब इंट्रोड्यूस हुआ, 1980 में, 1982 में, 1984 में या फिर 1986 में। तो ये हुआ था दोस्तों 1986 में हुआ था। तो डी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 190, मनोविज्ञान शब्द आया। बेसिकली आपको बताना है कि मनोविज्ञान शब्द कहाँ से आया, इटालियन, अ, लैंग्वेज से आया, ग्रीक से, लैटिन से या फिर स्पेनिश लैंग्वेज से आया है। The word of psychology come from, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्रीक। जो ये मनोविज्ञान शब्द है या फिर जो ये साइकोलॉजी शब्द है ये ग्रीक भाषा के साइकी से बना है, ग्रीक भाषा के साइकी से बना है और जिसका अर्थ होता है, जिसका मीनिंग होता है आत्मा आत्मा या फिर अंतःमन, ठीक है, आत्मा या अंतःमन होता है, ठीक है। जब आपसे पूछेगा कि साइकोलॉजी शब्द कहाँ से आया तो ये ग्रीक से, ग्रीक वर्ड साइकी से बना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 199, 191 नंबर क्वेश्चन है, श्वास संबंधी रोगों के मुख्य कारण है। श्वास संबंधी रोगों के मुख्य कारण है। भैया जब आप धूम्रपान करोगे तो श्वास संबंधी प्रॉब्लम्स आपको होंगी, स्मोकिंग के दौरान भी होती है और एयर पॉल्यूशन से भी हमें श्वास संबंधी रोग हो जाता है। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा right answer, A and B दोनों। 192 नंबर क्वेश्चन हमारा है, थ्री डी मोल्ड से कौन सी पट्टी बनाई जाती है? थ्री डी मोल्ड से कौन सी पट्टी बनाई जाती है? त्रिकोणी पट्टी, किरिगामी पट्टी, तरल पट्टी या फिर कंप्रेशन पट्टी। Which bandage is made from the three D mould, triangular bandage, kirigami bandage, liquid bandage या फिर कंप्रेशन बैंडेज। तो इसका दोस्तों सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा लिक्विड बैंडेज, तरल पट्टी, ठीक है, लिक्विड बैंडेज इसका सही जवाब हो जाएगा। इसको थ्री डी मोल्ड के द्वारा बनाया जा सकता है। 193 नंबर हमारा क्वेश्चन है, हानिकारक पराबैंगनी किरणों से त्वचा की रक्षा क्या करता है? हानिकारक जो पराबैंगनी किरणें हैं और उनसे जो त्वचा की रक्षा कौन कौन करता है, आपको ये बताना है। मेलेनिन करता है, सेबम करता है, एपिडर्मिस करता है या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा मेलेनिन, ठीक है। पराबैंगनी किरणों से सुरक्षा कौन करता है दोस्तों? तो मेलेनिन करता है। ऑप्शन नंबर ए रहेगा हमारा राइट आंसर। 194 नंबर क्वेश्चन है, दर्द कम करना डैश का पहला उद्देश्य है। दर्द कम करना डैश का पहला उद्देश्य है। आईसीयू उपचार, प्राथमिक उपचार, दवा या फिर सर्जरी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आईसीयू ट्रीटमेंट। आईसीयू ट्रीटमेंट का काम क्या होता है? दर्द को कम करना। आपने सुना ही होगा आईसीयू, आईसीयू वार्ड, बहुत इमरजेंसी वाले जो केस होते हैं उनको आईसीयू वार्ड में रखा जाता है। कई बार आपसे पूछ लेता है कि आईसीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, आईसीयू ट्रीटमेंट में आईसीयू का फुल फॉर्म क्या है, तो आपको बताना है इंटेंसिव केयर मेडिसिन होता है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इंटेंसिव केयर मेडिसिन। तो इसका फुल फॉर्म भी आपको ध्यान में रखना है। और दर्द को कम करना और जो पेशेंट है उसको थोड़ा सा आराम की अवस्था में लाना, मतलब उसको राहत देना आईसीयू ट्रीटमेंट का प्राथमिक उद्देश्य होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 195 नंबर क्वेश्चन है, शरीर का दूसरा सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो अभी हमने आपको बताया था कि आपसे पूछे शरीर का दूसरा सबसे बड़ा अंग, तो आपको बताना है यकृत। आपसे यदि पूछे शरीर का आंतरिक सबसे बड़ा अंग, आंतरिक सबसे बड़ा अंग, सबसे बड़ा अंग आपसे पूछे तो भी आपको क्या बताना है, लीवर ही बताना है। और सबसे बड़ा अंग पूछे, आंतरिक आंतरिक कुछ ना लगाए, केवल पूछे सबसे बड़ा अंग आप बताइए, सबसे बड़ा अंग बताइए, तो आपको क्या बताना है, त्वचा। ये सारी चीज़ें हमने आपको क्लास थ्री में बताई है, तो आप क्लास थ्री को ज़रूर देखें, ठीक है। और सबसे बड़ी हड्डी, सबसे छोटी हड्डी, ये सभी चीज़ें हमने आपको पढ़ा दिया है, ठीक है। 196 नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर में कितनी अंगुल अस्थियाँ होती हैं? मानव शरीर में कितनी अंगुल अस्थियाँ होती हैं? देखो ये प्रश्न आपसे दो तरीके से पूछा जा सकता है। यदि आपसे टोटल अंगुल अस्थियाँ पूछे, टोटल अंगुल अस्थियाँ पूछे तो 56 होती हैं, लेकिन यहाँ पर कुल तो लगाया नहीं गया, ठीक, यहाँ पर कुल है नहीं। How many phalanges are present in human body, तो आपको बताना है ह्यूमन बॉडी में, मतलब देखो इसको थोड़ा समझ लेते हैं। बात यह है कि जैसे आपके दो पंजे हैं, दो हाथ के पंजे हैं और दो पैर के पंजे हैं, आपके पैर के पंजे हैं, तो प्रत्येक पंजे में चौदह अस्थियाँ पाई जाती हैं। कितनी दोस्तों पाई जाती हैं? चौदह अस्थियाँ पाई जाती हैं, अंगुल्य अस्थियाँ। क्या बोलेंगे? अंगुल्य अस्थियाँ। अब देखो हाथ में दो पंजे होते हैं तो चौदह को दो से मल्टीप्लाई कर लो। अब पैर में भी दो पंजे होते हैं तो चौदह को दो से मल्टीप्लाई कर लो, तो फोर्टीन टू ज़ा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट, और यहाँ पर भी फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट। जब दोनों को ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स। जब आपसे टोटल पूछेगा तो आपको फिफ्टी सिक्स बतानी है, और जब आपसे बेसिकली अंगुली अस्थियाँ पूछेगा तो आपको बतानी फोर्टीन, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। जी ए डी का अर्थ क्या होता है? जी ए डी स्टैंड फॉर सामान्यीकृत एंटी विकार, सामान्यीकृत चिंता विकार और सामान्यीकृत एंटीजन रोग, या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो 197 का जो सही जवाब हो जाएगा जर्नलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर, ठीक है। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, सामान्यीकृत चिंता विकार, या फिर इसको आप इंग्लिश में याद रखिए जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर होता है जी ए डी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट हमारा है 198 नंबर क्वेश्चन। 198 नंबर क्वेश्चन में आपसे बताना है किडनी एक दिन में कितना पानी फिल्टर करती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको जानकर दोस्तों आश्चर्य होगा कि हमारी जो किडनी है वो एक दिन में लगभग दो लीटर, दो सौ लीटर, लगभग दो सौ लीटर वाटर फिल्टर करती है दोस्तों, ठीक है। आप सोच लीजिए कि हमारा बॉडी कितना कॉम्प्लेक्स है, हमारा बॉडी कितनी जटिल संरचनाएं को परफॉर्म करता है।
तो एक किडनी एक दिन में कितना पानी फिल्टर करती है? तो 24 घंटे में लगभग 200 लीटर के आसपास पानी ये फिल्टर करती है। तो 198 का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 199 नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक सहायता का उद्देश्य objective first aid, objective of first aid बताना। Protect life to के to take care of badly injured, to prevent further deterioration, और जीवन को सुरक्षित करना, गंभीर घायल की देखरेख करना, रोगी की संकटकालीन अवस्था को और अधिक बढ़ने नहीं देना, उपर्युक्त सभी। सही जवाब क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। भाई फर्स्ट एड का उद्देश्य क्या है? प्राथमिक चिकित्सा या फिर प्राथमिक सहायता का उद्देश्य है जीवन को सुरक्षित रखना, गंभीर या घायल व्यक्ति की देखरेख करना और रोगी को संकटकालीन अवस्था को और अधिक बढ़ने न देना। ये सभी के सभी उद्देश्य के किसके हैं? प्राथमिक सहायता के हैं। और क्वेश्चन नंबर हमारा है दोस्तों 200 और इस वीडियो का, इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है, इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। प्राथमिक सहायताकर्ता के गुण हैं, क्वालिटीज ऑफ फर्स्ट एडर। जो फर्स्ट एडर है इसकी क्वालिटीज़ क्या होनी चाहिए? आत्मविश्वासी होना चाहिए, प्रशिक्षित होना चाहिए, शीघ्र निर्णय वाला होना चाहिए, उपरोक्त सभी। देखो जो फर्स्ट एडर होते हैं ये मतलब सडनली, जैसे सडनली आपको कुछ हो जाए, अचानक कुछ हो जाए, तो ये उसके लिए बनाए जाते हैं। और अगर वो शीघ्र निर्णय नहीं ले पाएगा तब तक तो पेशेंट जो है, रोगी जो है, उसका काम ख़त्म हो जाएगा। तो एक शीघ्र निर्णय वाला व्यक्ति होना चाहिए, क्विक डिसीजन मेकर होना चाहिए। जो फर्स्ट एडर हो वो क्विक डिसीजन मेकर हो। दूसरी बात क्या होनी चाहिए? वो ट्रेंड होना चाहिए। तीसरी बात, उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए। ये सारे के सारे गुण किसके अंदर होनी चाहिए? एक फर्स्ट एडर के अंतर्गत होनी चाहिए, प्राथमिक सहायताकर्ता के अंतर्गत होने चाहिए। तो दोस्तों ये थी, इस तरीके से हमने अपनी फोर्थ क्लास को कंप्लीट कर लिया है और मुझे उम्मीद है कि आपको ये दोस्तों पसंद आया होगा ये क्लास। अगर पसंद आया है, हमारी मेहनत आपको अच्छी लगी है, तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए और अपने दोस्तों को बताइए कि ये क्लास, ये सीरीज चल रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, मतलब कि फिफ्थ नंबर क्लास में। फिफ्थ नंबर क्लास कल शाम छः बजे अपलोड कर देंगे हम, तो उसमें मिलते हैं। तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। ऐसे ही आप लोग पढ़ते रहिए और जीवन में अपने आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।